अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा कि गुजरात में आपके विधानसभा चुनाव हुए और जिसमें Bharatiya Janata Party को भारी बहुमत मिला। कांग्रेस आप देखते हैं कि दूसरे नंबर पर रहती है, Aam Aadmi Party तीसरे नंबर पर रहती है। लेकिन आपने देखा होगा कि कांग्रेस और भाजपा से ज़्यादा खुशी Aam Aadmi Party मना रही थी। और Aam Aadmi Party अरविंद केजरीवाल के पास एक कारण भी है उसका, क्योंकि आप देखिए कि उनकी नई पार्टी है। 2012 में आपने देखा है कि उनकी पार्टी की स्थापना हुई अन्ना आंदोलन के बाद, लोकपाल के लिए ये जो अन्ना आंदोलन चल रहा था, और इतने कम समय में आप देखिए राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा उसे मिल गया है, तो उसी की खुशियां वो मना रहे थे। आपने देखा है कि गुजरात में 5 सीटें उसे मिल गई हैं और 13% के करीब उसे वोट परसेंट मिला है, तो इससे आप देखेंगे राष्ट्रीय पार्टी हो गई है उनकी पार्टी। और गुजरात की बात करें तो आप देखें गांधीनगर इसकी राजधानी है और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में देखें तो इसकी सीमा राजस्थान हो गया, इसकी सीमा मध्य प्रदेश से इसकी सीमा लगती है और महाराष्ट्र इसका पड़ोसी राज्य है। और विधानसभा की बात करें तो हम देखेंगे एक सौ बयासी सीटें हैं यहाँ विधानसभा में, एक सौ बयासी सीटें हैं। राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं और लोकसभा में छब्बीस सीटें आपको देखने को मिलती हैं। और एक लाख छियानवे हज़ार चौबीस वर्ग किलोमीटर में आपका गुजरात फैला हुआ है। और Aam Aadmi Party की बात कर लेते हैं, कुछ इसके बारे में जान लेते हैं। आप देखते हैं कि अरविंद केजरीवाल इसके दिल्ली में मुख्यमंत्री हैं, क्योंकि दिल्ली में अभी आप देखते हैं Aam Aadmi Party की सरकार है। और सबसे पहले आप देखिए दिल्ली से ही ये चुनाव लड़ना शुरू किया था। नई दिल्ली इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि विधानसभा में सत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में आपको सात सीटें यहाँ देखने को मिलेंगी। और इन्हें दो बार से दो हज़ार पंद्रह में दो हज़ार बीस में भारी बहुमत मिला। इसके बाद पंजाब में भी आपने देखा होगा चुनाव हुआ था, इसमें Aam Aadmi Party को भारी बहुमत मिला था और भगवंत मान यहाँ के मुख्यमंत्री यानी कि चीफ मिनिस्टर बने थे। पंजाब में उन्हें आप देखेंगे कि कितनी सीटें मिली थी, बानवे सीटें मिली थी, बानवे मिली थी, ये आप लोग याद रखिएगा। दिल्ली में इनके पास बासठ सीटें हैं, बासठ हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। गोवा में इन्हें दो सीटें मिली थी और गुजरात में इन्हें कितनी सीटें मिल चुकी हैं, गुजरात में इन्हें टोटल पांच सीटें मिल चुकी हैं। और लोकसभा में इनका एक भी सदस्य नहीं है। राज्यसभा में आप देखिए इनके पास दस मेंबर हैं, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इनकी विचारधारा की बात करें तो समाजवाद, लोक लुभावनवाद, धर्मनिरपेक्षता, राष्ट्रवाद, मानवता की बात करते हैं अरविंद केजरीवाल, इनकी पार्टी की विचारधारा। और झाड़ू आप देखते हैं इनकी चुनाव चिन्ह है और आप देखेंगे 26 नवंबर संविधान, जिस दिन संविधान दिवस मनाया जाता है, उसी दिन इन्होंने अपनी पार्टी की स्थापना की थी 2012 में, ठीक है। चलिए अब राष्ट्रीय पार्टी बनने की कहानी देख लेते हैं। तो गुजरात चुनाव के बाद आप देखिए Aam Aadmi Party को नौवीं राष्ट्रीय पार्टी बन गई है, जहां उसे कुल वोट का लगभग तेरह परसेंट प्राप्त हुआ है। पहले आम चुनाव में, यानी कि उन्नीस सौ बावन की बात हो रही है, जब हमारे देश में पहली बार लोकसभा चुनाव हुए, उस समय हमारे देश में, भारत में चौदह राष्ट्रीय दल थे। कितने? चौदह राष्ट्रीय दल थे। और भारतीय निर्वाचन आयोग चुनाव के उद्देश्य से राजनीतिक दलों को पंजीकृत करता है और उन्हें उनके चुनावी प्रदर्शन के आधार पर राष्ट्रीय या राज्य स्तरीय दलों के रूप में मान्यता प्रदान करता है। अन्य दलों को केवल पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त दलों के रूप में घोषित करता है। और जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार पंजीकृत राजनीतिक दल समय के साथ राज्य दल या फिर राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त कर सकते हैं। और राष्ट्रीय दल की बात करें तो जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि इसकी एक क्षेत्रीय दल के विपरीत राष्ट्रव्यापी उपस्थिति हो चुकी है, जो केवल एक विशेष राज्य या क्षेत्र तक ही सीमित नहीं रहता है। क्षेत्रीय पार्टी कह देने का मतलब है कि कुछ ही राज्यों में आप देखें राज्य स्तर पर उसका देखने को मिलेगा, लेकिन पूरे देश में फैलने लगे, कई दो तीन राज्यों में फैलने लगे, तो आप देखेंगे इसे क्या कह देते हैं आप लोग, राष्ट्रीय पार्टी। एक निश्चित कद राष्ट्रीय दल के साथ जुड़ा होता है, लेकिन यह जरूरी नहीं कि उसका बहुत अधिक राष्ट्रीय राजनीतिक प्रभाव हो। इसके लिए शर्तें रखी गई हैं कुछ, कि अगर आपकी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी बनना है तो इन शर्तों को पूरा करना होगा। Election commission of india की राजनीतिक दल और चुनाव चिन्ह 2019 पुस्तिका के अनुसार एक राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल माना जाएगा। कब माना जाएगा? यदि यह चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता प्राप्त हो। इसे समझ में आया? यह चार या अधिक राज्यों में राज्य स्तरीय दल का अगर मान्यता प्राप्त कर लेता है तो वो राष्ट्रीय पार्टी बन जाता है। या फिर या को भी याद रखिएगा, या फिर लोकसभा या राज्यसभा के राज्यों के विधानसभा चुनाव में चार अलग-अलग राज्यों से कुल वैध मतों के छह प्रतिशत मत प्राप्त करे और इसके अतिरिक्त चार लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करे। यदि उसने कम से कम तीन राज्यों में लोकसभा में कुल सीटों का कम से कम दो परसेंट सीटें जीती हों, तो ये आप देखेंगे, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। लेकिन आप सभी जानते हैं कि राज्य स्तरीय चार राज्यों में इसकी मान्यता मिल चुकी है। ऐसे एक आप देखिए गोवा में भी लड़ा था, दिल्ली में तो है ही, पंजाब में ही, गुजरात में हो चुका है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। Election commission of india की अगर हम लोग बात करें ना, तो यही चुनाव करवाता है, विधानसभा हो, विधान परिषद हो, राज्यसभा हो, लोकसभा हो, राष्ट्रपति हो, उपराष्ट्रपति हो, यही राष्ट्रीय स्तर का दर्जा भी देता है पार्टी को। तो एक संवैधानिक संस्था है, निष्पक्ष संस्था है, तीन अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे हमारे। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है, याद रखिएगा।
और किसी दल को राज्य स्तरीय दल कैसे घोषित किया जाता है, ये भी आप लोग देख लीजिए। किसी दल को किसी राज्य में राज्य स्तरीय दल के रूप में मान्यता दी जाती है यदि निम्न में से कोई शर्त पूरी उसे उसकी होती है। यदि यह संबंधित राज्य विधानसभा के आम चुनाव में राज्य में डाले गए वैध मतों का छह परसेंट मत प्राप्त कर लेता है और साथ ही यह उस राज्य विधानसभा में दो सीटें जीत लेता है। यदि यह लोकसभा आम चुनाव में राज्य में कुल वैध मतों का छह प्रतिशत प्राप्त करता है और साथ ही उसी राज्य से लोकसभा में एक सीट जीतता है। और यदि यह संबंधित राज्य की विधानसभा के आम चुनाव में विधानसभा में तीन परसेंट सीटें जीतता है या विधानसभा में तीन सीटें जो भी अधिक हो जीतता है। यदि वह संबंधित राज्य से लोकसभा के आम चुनाव में राज्य को आवंटित प्रत्येक प्रत्येक पच्चीस सीटों या उससे किसी खंड के लिए लोकसभा में एक सीट जीतती है। यदि यदि यह राज्य या राज्य विधानसभा के लिए लोकसभा के आम चुनाव में राज्य में डाले गए कुल वैध मतों का आठ परसेंट मत प्राप्त करता है तो वो राज्य स्तरीय दल बन जाता है। तो Aam Aadmi Party ने अब देखिए यही शर्त पूरी कर ली थी। यदि संबंधित राज्य विधानसभा के आम चुनाव में राज्य डाले गए वैध मतों का छह प्रतिशत मत प्राप्त किया हो, साथ ही उस राज्य विधानसभा की दो सीटें जीती हो, तो गुजरात में तो तेरह मिल चुका है उसे और पांच सीटें मिल चुकी हैं, तो वो तो राज्य स्तरीय दर्जा प्राप्त कर चुकी है और राज्य स्तरीय बन चुकी है, तो चार राज्यों में हो गई, तो आप देखिए राष्ट्रीय स्तर की पार्टी बन गई है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। राष्ट्रीय राज्य राष्ट्रीय राज्य घोषित किए जाने के महत्व क्या होते हैं? तो आयोग द्वारा दलों के प्रदान की गई मान्यता उसके लिए कुछ विशेष अधिकारों के अधिकार का निर्धारण करते हैं, जैसे चुनाव चिन्ह का आवंटन, राज्य नियंत्रण, टेलीविजन, रेडियो स्टेशनों पर राजनीतिक प्रसारण हेतु समय का उपबंध, निर्वाचन सूचियों को प्राप्त करने की सुविधा इस पार्टी को मिल जाती है। इनको इन दलों को चुनाव के समय 40 स्टार प्रचारक, पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त दलों को 20 स्टार प्रचारक रखने की अनुमति रखी जाती है। प्रत्येक राष्ट्रीय दल को एक चुनाव चिन्ह प्रदान किया जाता है जो पूरे देश में विशिष्ट उसी के लिए आरक्षित होता है, यहाँ तक कि उन राज्यों में भी जहाँ वह चुनाव नहीं लड़ रही है। तो एक तरह से आप कहिए कि Aam Aadmi Party का झाड़ू पर क्या हो चुका है, उसी कॉपीराइट इसका मिल चुका है। एक राज्य दल के लिए आवंटित चुनाव चिन्ह विशेष रूप से उस राज्य या राज्यों में उसके उपयोग के लिए आरक्षित है जिसमें इसे मान्यता प्राप्त होती है, उसके बाहर कोई भी उपयोग कर सकता है। फिलहाल आपकी ये राष्ट्रीय पार्टी की कहानी हो गई, लेकिन एक सवाल अभी भी आपके मन में बचा हुआ है कि वर्तमान में राष्ट्रीय पार्टियां हैं कितनी, कौन-कौन सी हैं? तो जैसा कि आपको बताया कि नौ पार्टियां हो चुकी हैं, जिसमें Aam Aadmi Party अभी नई है पार्टी, और तो ये आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और दूसरी पार्टी की अगर हम लोग बात करें तो अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस की बात कर लेते हैं। किसकी पार्टी है? ममता बनर्जी की पार्टी है। और फिर चलिए Bahujan Samaj Party, हाथी जिसका चुनाव चिन्ह है, मायावती जी की पार्टी है। और आपको बता दूं कि ममता बनर्जी की भारतीय अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस उन्नीस सौ अंठावन में बनी थी और मायावती की जो Bahujan Samaj Party है ये आप देखेंगे उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी। Bharatiya Janata Party आप देखते हैं कि चुनाव चिन्ह कमल का फूल है। जेपी नड्डा साहब आप देखिए अभी इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्नीस सौ अस्सी में इसकी पार्टी की स्थापना हुई थी। और भारतीय Communist Party ये आप देखेंगे कि साम्यवादी, साम्यवाद, मार्क्सवाद, लेनिनवाद विचारधारा पर चलती है, उन्नीस सौ पच्चीस में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। और भारतीय Communist Party मार्क्सवादी, ये आप देखें वामपंथी जिसे आप लोग कहते हैं, और साम्यवाद, मार्क्सवाद, लेनिनवाद, धर्मनिरपेक्षता, लोकतंत्र, सामाजिक समानता, राष्ट्रवाद इसकी एक तरह से विचारधारा है। उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस चुनाव चिन्ह पंजाब देखते हैं ना, और अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी। व्यंग्य, ये आप देखिए राष्ट्रवाद, सामाजिक उदारवाद, धर्मनिरपेक्षता, सामाजिक लोकतंत्र की बात करती है। एक राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी है, ये आप देखते हैं कि शरद पवार साहब की उन्नीस सौ निन्यानवे में इसकी स्थापना हुई थी। और National People's Party केंद्र, ये आप देखेंगे कि क्षेत्रवाद और जातीयवाद पर आधारित है, दो हज़ार तेरह में इसकी स्थापना हुई थी। कॉनराड संगमा इसके क्या बने, कॉनराड कॉनराड संगमा इसके अध्यक्ष हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इस तरह से आप देखेंगे टोटल नौ पार्टियां हैं। राज्य स्तरीय पार्टियों में तो आप देखेंगे जनता दल सेकुलर, जनता दल यूनाइटेड, अखिल भारतीय अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम, द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम, नागा पीपुल्स फ्रंट, Rashtriya Janata Dal, Krantikari Samajwadi party, Telugu Desam party, YSR Congress party, Bharatiya Rashtriya Samiti, Akhil Bharatiya forward bloc, all India Majlis e Ittehadul Muslimeen, Akhil Bharatiya Akhil Bharatiya NR Congress, All India United Democratic Front, All Jharkhand Student Union, Assam Gana Parishad, Biju Janata Dal, Bodoland People's Front, Bharatiya Communist Party, मार्क्सवादी लेनिनवाद लिबरेशन, देसिया मुरपोक्कू द्रविड़ कज़गम और Goa Forward Party, Hill State People's Democratic Party, Indian National Lok Dal, Indian Union Muslim League, Indian Indigenous Peoples Front of Tripura, Jammu और कश्मीर, जम्मू और कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस, जम्मू और कश्मीर नेशनल पैंथर्स पार्टी, जम्मू और Kashmir People's Democratic Party, Janata Congress Chhattisgarh, Jannayak पा, Janata Party, Jharkhand Mukti Morcha, Kerala Congress M, Lok Janshakti party, Maharashtra Navnirman Sena और Maharashtrawadi Gomantak party, Mizo National Front, Mizoram People's Conference, National Nationalist Democratic Progressive Party, Pattali Makkal Katchi, People's Democratic Alliance, People's Democratic Front, People's Party of Arunachal, Rashtriya Lok Dal, Rashtriya Loktantrik Party, Samajwadi Party, Shiromani Akali Dal, Shiv Sena, Sikkim Democratic Front Front, Sikkim Krantikari Morcha, United Democratic Party, Revolutionary Goans Party, United People's Party Liberal और जोरम National Party. इस तरह की तमाम आप देखेंगे कि आपकी राज्य स्तरीय पार्टी आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे कि जो आपकी National Party है, राष्ट्रीय स्तर की पार्टी है, उन्हें आप लोगों को मालूम होना चाहिए नौ पार्टी हो चुकी है, पहले आठ थी, अब नौ हो चुकी है। तो एक सामान्य जानकारी रखा करिएगा। देश की राजनीति में तो मुझे लगता है कि हर कोई दिलचस्पी रखता है, और आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तब तो इस तरह के क्वेश्चंस भी पूछ लेता है कि राष्ट्रीय पार्टी बनने के लिए क्या ज़रूरी है, क्या शर्तें होनी चाहिए, कौन देता है, ये सब इस तरह के आ जाते हैं क्वेश्चंस।